सिर्फ 25 साल की उमर में 20 सिर्जादा मर्डर में Z5 पर दिखाया गया था और साकिब सलीम की जबरदस परफॉमंस को काफी ज्यादा पसंद किया गया और उसके बाद 2019 में जिमी शेरिगल को सेकंड सीजन के लीड रोल में देखा गया और इस सीजन के में रोल में आपको विनीत कुमार सिंग ही नजर आने वाले है दोस्तो ये सीजन भी राज नेती क्राइम और पॉलिटिक्स पर बेस्ट करने वाली है और जी फाइफ की तरफ से ऑफिशली अनाउंस कर दिया गया है कि ये वेब सीरीज बहुत जल्द जी फाइफ पर आने वाली है वेल बात की जाए इसकी कास्ट की तो दोस्तो विनीत कुमार सिंग के साथ इंडियन एक्ट्रेस अकांक्षा सिंग और राजेश तालांग भी इंपोर्टन रोल में नज़र आएंगे दोस्तो गर आपको पॉलिटिकल, क्राइम, जोनरा की मुविज और वेब सीरीज देखना पसंद है तो ये वेब सीरीज आपके लिए काफी जादा इंटरस्टिंग होने वाली है वेल बात की जाए अब इस वेब सीरीज के प्रीमियर्स की तो दोस्तो अभी तक Z5 की तरफ से ऑफिशली अनाउंस नहीं किया गया कि इस वेब सीरीज को किस डेट पर डिजिटल रिलीज किया जाएगा बट Z5 ने अपने फैंस को गुड नियूज दे दी है कि बहुत जल्द Z5 पर ये वेब सीरीज रिलीज होने वाली है हो सकता है दोस्तो इस वेब सीरीज को आप ओगस्ट के मंथ तक Z5 पर देख पाएं वेल कैसी लगी आपको विनीत कुमार सिंग की ये फर्स्ट लुक और कितना एक्साइटेड है आप रंगबाज वेब सीरीज के तीसरे सीजन के लिए कॉमेट करके जरूर बताएं जैसे इस वेब सीरीज से जुड़ी कोई भी और अपडेट सामने आएगी तो मैं आपको इसी चैनल पर अपडेट करता रहूँगा अगर यह वीडियो आपको उच्छी लेगी तो इस वीडियो को लाइक और अगर आप फ्यूचर में भी ऐसा ही कॉंटेंट देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ओन करना ना भूलें